फ्रेंड्स, आज की ताज़ा खबर में आप सबों की स्वागत है। झारखंड की तमाम छोटी बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, चिंता की बात, शहरी शासन व्यवस्था में सबसे खराब पांच राज्यों में झारखंड भी, वजह शहरी सरकारों की जवाबदेही अब तक तय नहीं। झारखंड लचर शहरी शासन व्यवस्था के मामले में देश के सबसे खराब शासन व्यवस्था वाले पांच राज्यों में शामिल है, जबकि पड़ोसी राज्य ओडिशा शहरी शासन व्यवस्था में देश में टॉप पर है। इसका खुलासा निजी संस्था प्रजा फाउंडेशन द्वारा मंगलवार को ऑनलाइन जारी किए गए शहरी शासन सूचकांक 2020 से हुआ। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, Sahibganj में पुलिस की सफलता, 24 घंटे के अंदर पकड़े गए दो फरार हत्यारोपी, लापरवाही पर तीन पुलिसकर्मियों को एसपी ने किया निलंबित। राजमहल न्यायालय में पेशी से पहले फरार हुए दुमका के दो हत्यारोपी आकाश कुमार व अंजन को 24 घंटे के अंदर पकड़ लिया गया है। सूत्रों में मिली जानकारी के अनुसार दोनों को पुलिस के ने तीन पहाड़ इलाके से मंगलवार की रात लगभग नौ बजे दबोच लिया है। इधर मामले में एसपी अनुरंजन कसपोट ने बड़ी कार्रवाई करते हुए हत्यारोपियों की अभिरक्षा में लगे रंगा थाना के दरोगा अनिल दुबे, हवलदार सुगंध महतो व एएसआई अनवर अंसारी कार्यहीनता के आरोप में निलंबित कर दिया है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, ग्रामीणों में दहशत, हाथियों के झुंड ने युवक को कुचलकर मारा, आक्रोशितों ने किया रोड जाम। हेरागंज थाना क्षेत्र स्थित चीरू पंचायत के हेम्बू पेट्रोल पंप के सामने मंगलवार की देर रात हाथियों ने जमकर उत्पात मचाया। मौके पर एक युवक को कुचलकर मार डाला। इस घटना के बाद से ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। इधर वन विभागीय के पदाधिकारियों से नाराज लोगों ने मुआवजा की मांग पर सड़क जाम कर दिया। हालांकि मृतक के आश्रित को तत्काल लाभ के रूप में दस हजार रुपये वन विभाग की ओर से दिया गया, तब लोगों ने सड़क जाम हटाया। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, आदिवासी महिला के साथ गैंगरेप का मामला, भाजपा की पूर्व मंत्री लुइस मरांडी बोली, नहीं रोक सकते बलात्कार तो चूड़ियां पहन ले हेमंत सरकार। दुमका में हुई सामूहिक दुष्कर्म की घटना के विरोध में प्रदेश भाजपा में ने बुधवार को हमलावर रुख अख्तियार किया। भाजपा मुख्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए पूर्व मंत्री लुइस मरांडी ने कहा कि अगर हेमंत सरकार बलात्कार की घटनाएं नहीं रोक सकती तो चूड़ियां पहन ले। दुमका के मुफस्सिल थाना क्षेत्र में एक आदिवासी महिला के साथ सत्रह युवकों द्वारा सामूहिक दुष्कर्म की घटना ने राज्य को एक बार फिर शर्मसार किया है।
इसी के साथ अगली बड़ी खबर, देवघर में वारदात, टोल प्लाजा के मैनेजर से हथियार के बल पर पाँच पॉइंट अड़तालीस रुपये लाख की लूट। मोहनपुर थाना क्षेत्र के बूटीकुरा गांव के पास टोल प्लाजा के मैनेजर से पाँच पॉइंट अड़तालीस लाख की छिनतई हथियार के बल पर कर ली गई। अपराधी रुपये की छिनतई करते हुए वहां से फरार हो गए। बताया जाता है कि दुमका जिला के कोठिया में स्थित टोल प्लाजा के मैनेजर विजय पांडे बुधवार शाम को पाँच पॉइंट अड़तालीस लाख बैग में लेकर देवघर के में बैंक ऑफ बड़ौदा में जमा करने बाइक से आ रहे थे। तभी उड़ी कूड़ा गांव के पास दो बाइक पर चार बदमाशों ने उन्हें रोककर पिस्टल सटाकर हथियार का भय दिखाते हुए रुपये से भरा बैग उससे छीन लिया और हथियार लहराते हुए वहां से फरार हो गए। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, राज्य में मौसम अगले दो दिन में तीन डिग्री सेल्सियस चढ़ेगा न्यूनतम पारा, साफ रहेगा आसमान। Ranchi के न्यूनतम तापमान के ऊपर चढ़ने का सिलसिला लगातार जारी है। 12 दिसंबर तक इसके तीन डिग्री सेल्सियस अभी और ऊपर जाने की संभावना है। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक 10-12 दिसंबर तक Ranchi का न्यूनतम तापमान 14 से 15 डिग्री सेल्सियस रहेगा। अगले बहत्तर घंटे तक आसमान पूरी तरह साफ रहेगा। 12 दिसंबर से आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे। बुधवार को शहर का अधिकतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 12 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, जेबीवीएनएल को ग्रामीण से अपील, राजस्व वसूली का लक्ष्य पूरा करने के लिए गली गली जाकर लोगों से बिजली बिल जमा करने के लिए कर रहा अपील। जेबीवीएनएल अब ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों से बिजली वसूली बढ़ाने के लिए नया तरीका ईजाद किया है। गांव में घूम घूम कर लोगों को बिजली बिल देने के लिए जागरूक किया जा रहा है। उन्हें जल्द बिजली भुगतान करने की अपील की जा रही है। जेबीवीएनएल की ओर से यह तरीका लक्ष्य को हासिल करने के लिए कर रहा है ताकि समय से राजस्व की वसूली हो सके। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, दिल्ली के लिए दूसरी राजधानी ट्रेन 15 दिसंबर से बोकारो होकर जाएगी। Ranchi एलटीटी एक्स सोलह से दिल्ली और मुंबई जाने वाले यात्रियों के लिए राहत की खबर। रेल मंत्रालय ने Ranchi से दिल्ली के लिए दूसरी राजधानी ट्रेन को चलाने की मंजूरी दे दी है। यह ट्रेन 15 दिसंबर से हर हफ्ता दो दिन बुधवार और शनिवार को बोकारो होते हुए जाएगी।
इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड सरकार में कोरोना, आधा मंत्रिमंडल हुआ संक्रमित, एक की गई जान, अब तक 22 फीसदी विधायक हो चुके हैं संक्रमित। झारखंड के आधे से ज्यादा मंत्री कोरोना के चपेट में आ चुके हैं। ग्यारह सदस्यीय मंत्रिमंडल में छह को कोरोना हो चुका है, इसमें चार ठीक हो चुके हैं। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव एक दिन पहले ही क्वारंटाइन पूरा करके बाहर आए हैं, जबकि अल्पसंख्यक मंत्री हाजी हुसैन अंसारी का निधन कोरोना से ही हो गया है। वे 26 सितंबर को कोरोना संक्रमित हुए थे। अंसारी का निधन 4 अक्टूबर को Ranchi के मेदांता अस्पताल में हुआ। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, बड़े बदलाव की तैयारी में राज्य सरकार, कृषि कानून में संशोधन करेगा झारखंड, किसानों को एमएसपी की गारंटी मिलेगी। केंद्र सरकार के कृषि कानून के खिलाफ देश भर में गुस्सा है, किसान सड़कों पर हैं। पाँच दौर की बातचीत के बाद भी अब तक कोई हल नहीं निकल पाया। इस मुद्दे को लेकर मंगलवार को भारत बंद रहा। इसमें झारखंड के किसान और कई राजनीतिक दल भी शामिल हुए। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड में कोरोना दो सौ इक्यानवे मिले नए संक्रमित मरीज, 202 ठीक हुए, तीन की मौत। राज्य में बुधवार को दो सौ इक्यानवे नए संक्रमित मरीजों की पहचान की गई, वहीं 202 लोग कोरोना से ठीक भी हुए। इनमें Ranchi से 75 लोग शामिल हैं। इधर आज तीन कोरोना संक्रमितों की मौत हुई। मृतकों में Dhanbad से एक और Ranchi से दो मरीज शामिल है। अब कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख दस हजार छः सौ उनचालीस हो गई, जबकि ठीक होने वालों की तादाद एक लाख सात हजार आठ सौ अंठानवे हो गई है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।